उग्र आंदोलन करेंगे। उग्र आंदोलन के साथ अगले दिन से सभी छात्र भगवा वस्त्र धारण करके आएंगे।
नमस्कार, मैं मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं National Dastak. हम लगातार आपको हिजाब मामले पर अपडेट दे रहे हैं। हमने पहले भी बताया था कि किस तरीके से bjp इसको यूपी चुनाव में भुनाने की कोशिश करेगी और वही चीज अब सामने निकल कर आने लगी है। कर्नाटक से हुआ हिजाब मामला अब पूरे भारत में फैलता हुआ दिखाई दे रहा है। उसकी आहट उत्तर प्रदेश में भी पहुंच चुकी है। एक एक करके खबर बताऊंगा और वीडियो भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये लोग मनमानी कर रहे हैं और हुड़दंग मचा रहे हैं। सबसे पहले ये वीडियो देखिए, ये मध्य प्रदेश का है। अशरफ हुसैन ने इसको ट्वीट किया है। वो लिखते हैं, अब मध्य प्रदेश के दतिया में हिंदू संगठन के लोगों ने पीजी कॉलेज में हिजाब बुर्का पहनी मुस्लिम लड़कियों के सामने लगाए जय श्री राम के नारे, जिसके बाद कॉलेज प्रशासन ने बुर्का पहनकर कॉलेज आने पर रोक लगा दी है। इसके अलावा इनका बयान सुनिए। ये साहब कह रहे हैं कि हम जो है अगर हिजाब पहनकर लड़कियां आएंगी तो हम जो है जो नागा बाबा होते हैं, जो उनकी दीक्षा ले चुके हैं, हम उस तरीके से फिर आएंगे। इनकी बाइट सुनिए, ये बाइट में साफ-साफ धमकी देते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसमें कह रहे हैं कि अगर लड़कियां हिजाब पहनकर आएंगी तो हम उग्र प्रदर्शन करेंगे।
उग्र आंदोलन करेंगे। उग्र आंदोलन के साथ अगले दिन से सभी छात्र भगवा वस्त्र धारण करके आएंगे और जो हमारे नागा साधु की बनने की दीक्षा ले चुके हैं छात्र, वो नागा वेश में इधर आएंगे।
और जिन छात्रों ने नागा साधु की दीक्षा ली है, जिन्होंने प्रण लिया है कि वो नागा साधु बनेंगे, वो लोग फिर उसी वेशभूषा में कॉलेज में दाखिल होंगे, फिर प्रशासन हमसे नहीं कहेगा। तो ये जो है मध्य प्रदेश का वीडियो है, जहां पर दतिया में एक कॉलेज में इन लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया है। मामला यही नहीं रुका, इसके बाद अलीगढ़ में कुछ छात्र जो है वो भगवा गमछा पहनकर क्लास में बैठे हैं और वीडियो बनवा रहे हैं, कह रहे हैं कि वीडियो बन गया, ठीक है अब चलते हैं। तो इस तरीके के हालात है, खासकर यूपी में। इस मामले को लाने का मकसद सीधा-सीधा है कि किसी तरीके से जो हिंदू मुस्लिम वाला पोलराइजेशन था वो हो, क्योंकि किसानों के आंदोलन ने इनकी जो बांटों वाली राजनीति थी, हिंदू मुस्लिम वाली राजनीति थी, उस पर गहरी चोट मारी थी। और दो चरणों के मतदान में जिस तरीके से पोलिंग हुई, yogi जी और bjp modi शाह की, इनकी सबकी गर्मी निकल गई, जिससे ये लोग परेशान हैं और अब हिजाब वाला मामला यूपी में ला दिया है इन लोगों ने। अब ये दूसरी बात सुनिए, ये आगरा कॉलेज के चीफ प्रोक्टर हैं जो कह रहे हैं कि हमें कुछ छात्रों से मेमोरेंडम मिला जिसमें हिजाब को लेकर बैन करने की बात कही गई थी, तो हमने उनकी मांगे मान ली है और ऐसे किसी भी पहनावे को हम इजाज़त नहीं देंगे, हम उस पर पूर्ण प्रतिबंध लगाएंगे। तो ये आगरा की वीडियो है। आगरा में भी हिजाब मामले को ला दिया गया है और वहां पर बैन लगा दिया गया है।
कि जो भी स्थिति है कॉलेज के उसकी यूनिफॉर्म की, उसे पूरी तरीके से लागू हमने कराया हुआ है। क्लास में किसी भी तरीके का हम ना ही अलाउ किया हुआ है, ना ही अलाउ करेंगे।
इसके अलावा एक और वीडियो देखिए, अलीगढ़ डीएस कॉलेज के छात्रों ने बुरके के विरोध में नारेबाजी की। इनके नारेबाजी भी सुन लीजिए।
बुर्का टोपी बैन करो, बैन करो, बैन करो, बुर्का टोपी बैन करो, बैन करो, बैन करो।
ये साफ साफ कह रहे हैं कि हिजाब पर बैन लगाओ नहीं तो हम विरोध प्रदर्शन करेंगे। तो इस तरीके से पूरा मामला यूपी में ला दिया गया है, क्योंकि यूपी में चुनाव है। जो मामला कर्नाटक से शुरू हुआ था सिर्फ एक कॉलेज से, जहां पर पाँच छः छात्राओं ने इस पर आपत्ति जताई थी या प्रशासन से अनुमति मांगी थी, वो मामला आज यूपी में आ चुका है, क्योंकि यूपी में चुनाव है। उसी के पोलराइजेशन के लिए इस तरीके की हरकतें हो रही हैं। वहीं दूसरी तरफ मामला कोर्ट में है, हाई कोर्ट में चल रहा है, लेकिन यहाँ पर भी विरोध प्रदर्शन शुरू हो चुका है। साथ इनकी एक बाइट भी सुन लीजिए, जो डीएस कॉलेज में जो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं छात्र, उनको इस पर क्या आपत्ति है।
ये हमने हिजाब के ऊपर प्रतिबंध लगाने के लिए ज्ञापन माननीय।
तो देखा आपने किस तरीके से ये लोग लगातार माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि मामला अभी भी कोर्ट में चल रहा है, जारी है, वहां से कोई फैसला नहीं आया है। इसके अलावा एक और नोटिस देखिए, महाविद्यालय में समस्त प्रवेशी छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि किसी भी समुदाय विशेष से संबंधित अथवा किसी अन्य विशेष वेशभूषा जैसे हिजाब आदि में प्रवेश ना करे। समस्त छात्र छात्राएं शिक्षा के मंदिर में शालीन एवं सभ्य वेशभूषा में प्रवेश ले। जो हमने आपको वीडियो दिखाया था शुरू में मध्य प्रदेश के दतिया कॉलेज का, उसी का ये नोटिस है जिसमें साफ-साफ कहा गया है कि हिजाब पहनकर आप कॉलेज में नहीं आ सकते, जबकि दूसरी वेशभूषा आप पहनकर आ सकते हैं। तो मामला फिर से वही है कि किसी भी तरीके से हिंदू मुस्लिम किया जाए, किसी भी तरीके से पोलराइजेशन किया जाए ताकि चुनाव में इनको फायदा मिले। अब मामला जो कर्नाटक से शुरू हुआ था वो उत्तर प्रदेश में आ चुका है, चाहे वो अलीगढ़ में हो, आगरा में हो, हर जगह अब हिजाब को बंद करने की मांग की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ इंटरनेशनल लेवल पर bjp की, modi की खूब थूथू हो रही है, क्योंकि छप्पन मुस्लिम देशों के संगठन owaisi ने भी इस पर हस्तक्षेप किया है और उन्होंने डिमांड की है कि इंटरनेशनल समुदाय भारत में जो मुसलमानों के साथ हो रहा है उस पर संज्ञान ले, उस पर अपनी आवाज़ उठाए। वहीं दूसरी तरफ जो नोम चॉम्स्की है, जो बड़े विद्वान हैं, फिलोसफर है, एकेडमिशियन है, इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ही विख्यात है, उन्होंने भी कहा है कि भारत में आज इस्लामोफोबिया अपने सबसे घातक रूप ले चुका है और भारत जो धर्मनिरपेक्ष था, आज modi सरकार में वो हिंदू राष्ट्र की तरफ अग्रसित है। तो ये बड़ी खबर थी कि किस तरीके से bjp हर हथकंडा अपना रही है, वो चाह रही है किसी तरीके से चुनाव के दौरान हिंदू मुस्लिम हो और उसको राजनीतिक फायदा मिल सके, क्योंकि जिस तरीके से दो चरणों में वोटिंग हुई है उसमें साफ जाहिर है कि bjp की जमीन खिसकी हुई नजर आ रही है। वहीं दूसरी तरफ जहां modi yogi की रैली में भीड़ नहीं जुट पा रही है, उससे ये लोग साफ-साफ बौखलाए हुए हैं और अपनी ओछी हरकतों पर उतर आए हैं ताकि उनको सांप्रदायिक माहौल बनाने का मौका मिले और पोलराइजेशन का मौका मिले और फिर से हिंदू मुसलमान कर कर सत्ता हासिल की जा सके। तो इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।